नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में nextpsc में। और हम आज आपके साथ geography के बहुत ही महत्वपूर्ण geography की जो इंपॉर्टेंट सीरीज ऑफ क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो है who is the largest producer of gold in India. कौन जो है सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है गोल्ड का इंडिया में? तो इसका आंसर जो है वो है कर्नाटका। और, अ, ये जो है इंडिया में है। और लार्जेस्ट जो रिजर्व है गोल्ड का वो कहाँ पे है? वो है यूएस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where is the writers building in India? Writers building जो है इंडिया में कहाँ पर है? तो वो है कोलकाता में। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। और ये जो है बनाया गया था थॉमस लियोन जी के द्वारा 1777 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Lord Buddha breathed his last at which city? Lord Buddha ji ने लास्ट ब्रेथ जो है किस सिटी में लिया था? तो इसका आंसर जो है हो जाएगा option A Kushinagar. Next question देखते हैं, अमूल जो है is located at, Amul is located at कौन से प्लेस पर अमूल है? तो इसका आंसर जो है वो है हो जाएगा, ऑप्शंस हैं बेलूर, डांडी, आनंद इन गुजरात या नन ऑफ these. तो इसका आंसर है आनंद जो कि है गुजरात में वो। और ये जो है जो मिल्क प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि बटर, मिल्क पाउडर और अदर जो मिल्क प्रोडक्ट्स हैं उनका जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है ये कंपनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Chennakesava temple is located in. Chennakesava temple जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो इसका आंसर है दोस्तों बेलूर। तो दोस्तों एक है बेलूर और एक है बेलूर मठ। तो इसका आंसर जो है वो है बेलूर। और ये जो बेलूर है ये है कर्नाटका में, कर्नाटका स्टेट में। और ये जो टेम्पल है फेमस टेम्पल चीना केसवा टेम्पल, ये होयसला पीरियड का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Belur Math monastery that was found by Swami Vivekananda is located in. Belur Math monastery जो कि स्वामी विवेकानंद जी ने फाउंड किया था वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो वो जो है लोकेटेड है कहाँ पे? कोलकाता में। इसका ऑप्शन जो है ए जो है वो सही हो जाएगा। और ये जो टेम्पल है ये श्री रामकृष्ण परमहंस जी का टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु बिल्ट बुलंद दरवाजा? बुलंद दरवाजा जो है किसने बिल्ड किया था? तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो हैं अकबर, बीरबल, बाबर या नन ऑफ दीज। तो उससे पहले तो दोस्तों हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो है एक तरह से गेटवे है फतेहपुर सीकरी का, और इसे जो है बनवाया था अकबर जी ने। तो इसका ऑप्शन जो है ए जो है वो सही हो जाएगा। और ये जो है हाईएस्ट और एक तरह से ग्रेटेस्ट गेटवे है इंडिया का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is related to salt satyagraha? Salt satyagraha से कौन रिलेटेड है? तो जैसे कि काफ़ी लोग जानते होंगे ये जो सॉल्ट सत्याग्रह है इसे दांडी मार्च से भी रिलेट किया जाता है। तो ये जो दांडी मार्च है ये जो है एक्चुअली में महात्मा गांधी ने जो है इसे एक तरह से बोल सकते हैं कि स्टार्ट करवाया था। और ये जो है दांडी और साबरमती के बीच में जो है ये मार्च हुआ था, यानी साबरमती से चालू हुआ था और दांडी तक ये चला था और ये 24 दिन का था ये दांडी मार्च। ये 12 मार्च 1930 को चालू हुआ था। और इसमें क्या हुआ था दोस्तों कि ये जो दांडी मार्च है एक तरह से है रेजिस्ट करने के लिए चालू करवाया गया था। इसका ऑप्शन ए और बी दोनों हो जाएगा। तो इसमें हुआ था, हुआ क्या था दोस्तों कि ये जो है जो ब्रिटिश सॉल्ट मोनोपोली थी और जो टैक्स था उसको रेजिस्ट करने के लिए उसके खिलाफ जो है इस दांडी मार्च को जो है चालू करवाया गया था। और उसके बाद क्या हुआ था कि गांधी जी को जो है उन्होंने पकड़ लिया था क्योंकि उनके अगेंस्ट थे गांधी जी। तो इन्होंने फिर इसके बाद जो है कुछ निगोशिएशंस किए जो वॉइस रॉय थे उस समय लॉर्ड इरविन जी, और फिर उसके बाद गांधी जी को रिलीज कर दिया गया था सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where is the Indian School of Mines located? India School of Mines जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी धनबाद। तो धनबाद में जो है Indian School of Mines located है और वहाँ पे दोस्तों जो नेशनल फ्यूल रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो भी वहीं पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where is the Dilwara temple located? जो दिलवारा टेम्पल है जिसे कि देलवाड़ा टेम्पल भी बोला जाता है, ये जो है कहाँ पे है? माउंट आबू राजस्थान में है। और ये जो है जैन और हिंदू के इधर पे टेम्पल्स जो है बने हुए हैं ग्यारहवीं और जो थर्टीन सेंचुरी के आसपास के, एडी के आसपास के हिंदू और जैन जी के जो, जो है टेम्पल्स बने हैं इन रिलीजन्स के। और यहाँ पे जो भगवान हैं वो हैं ऋषभनाथ, नेमिनाथ, पार्श्वनाथ और महावीरा जी। तो उनकी प्रतिमाएं जो हैं यहाँ पे स्थित है। तो इसका आंसर जो है हो जाएगा near Mount Abu Rajasthan. Next question देखते हैं, the Dum Dum airport has been renamed as. जो दमदम एयरपोर्ट है उसका नाम क्या रख दिया गया है? तो उसका जो नाम है दोस्तों अब जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे रख दिया गया है। और इसे जो है एक तरह से जो लोकल्स हैं वो कोलकाता एयरपोर्ट भी बोलते हैं।
और वहाँ पे एक दमदम पार्क भी है कोलकाता में। तो इसका ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Fatehpur Sikri that was built by Akbar is located in. The Fatehpur Sikri, जो फतेहपुर सीकरी है जो कि अकबर जी ने बनवाया था, वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये जो है, जैसा अभी हमने बात करी थी, बुलंद दरवाजा भी किसने बनवाया था? अकबर ने। और फतेहपुर सीकरी जो कि अकबर ने बनवाया था, ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये जो है लोकेटेड है आगरा में, यानी कि इसका ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा। और ये जो है सिटी ऑफ विक्ट्री भी कहलाता है और इसका जो नाम है ये जो है, जो विलेज है सीकरी, उससे डिराइव किया गया है। और जो ये सिटी का नाम है ये अकबर की जब विक्ट्री हुई थी गुजरात कैंपेन पंद्रह सौ तिहत्तर, फिफ्टीन सेवेंटी थ्री में, उसके बाद जो है इसका नाम रखा गया था। तो अब हम देखते हैं next question, which place is known as Sanskrit Gram. Sanskrit Gram जो है कौन सा प्लेस कहलाता है? तो इसका आंसर है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन है मातुर, नागपुर, आनंद और नन ऑफ दीज। तो इसका जो आंसर है वो है मातुर, यानी कि ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा। और ये जो विलेज है दोस्तों ये है कर्नाटका में। और उसके अलावा जैसे मैंने अभी आपको बताया, इसे जो है संस्कृत ग्राम कहा जाता है, यानी संस्कृत वाला गांव कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ज़्यादातर एज ग्रुप के जो लोग हैं वो संस्कृत में कन्वर्स करते हैं, बोलचाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The official resident of French president is located in. जो ऑफिशियल रेसिडेंट है फ्रेंच प्रेसिडेंट का वो कहाँ पे स्थित है? तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप देख पा रहे हैं इसमें मल्टीपल ऑप्शंस जो हैं वो दिए हुए हैं। और इसमें जो ऑप्शन है वो है Vatican City, White House, US, Elysee Palace, Paris या नन ऑफ दीज। तो इसका जो आंसर है वो है एलिसी पैलेस जो कि है पेरिस में। और ये एक ऑफिशियल रेसिडेंट है किनका? फ्रेंच प्रेसिडेंट का। और ये जो है इनिशियली बनवाया गया था लुइस हेनरी जी के द्वारा और फर्स्ट टाइम ऑफिशियली इसको यूज़ किया गया था 1848 में, 1848 में। तो इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Zawar and Angucha mines in Udaipur and Bhilwara districts of Rajasthan is famous for. तो जो जावर और अंगुचा माइंस हैं उदयपुर और भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में राजस्थान के, वो किस लिए फेमस हैं? तो वो जो है फेमस हैं जिंक के लिए।
तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, who are the major producers of jute? Jute के मेजर प्रोड्यूसर्स जो हैं कौन हैं? तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं इंडिया, चाइना, बांग्लादेश या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका ऑप्शन का आंसर है, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर है इंडिया, चाइना, बांग्लादेश, ये सारे ही जूट के मेजर प्रोड्यूसर्स हैं। तो इसका ऑप्शन जो है डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is the largest railway bridge? Largest railway bridge कौन सा है? तो इसका आंसर है दोस्तों चेनाब ब्रिज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which city has the largest population? कौन सी सिटी जो है, है जिसकी जो है लार्जेस्ट पॉपुलेशन है? तो इसका आंसर है दोस्तों first option A Tokyo Japan. Tokyo Japan जो सिटी है जो कि जापान में है, वहाँ पे लार्जेस्ट पॉपुलेशन है। और ये भी बोला गया है एक रिपोर्ट में कि जो इंडिया की दिल्ली सिटी है वो जो है आने वाले कुछ वर्षों में हो सकता है कि इसे टेक ओवर कर ले, यानी कि वो जो है पॉपुलेशन के मामले में आगे बढ़ जाए। और उसके अलावा दोस्तों ये जो है हम जो बात कर रहे हैं ये तो बात कर रहे हैं हम सिटी की, पर जो वैसे देखा जाए अगर पॉपुलेशन वाइज कंट्री कौन सी लार्जेस्ट है तो वो है चाइना। और ये जो है विश्व की जो आबादी है अठारह परसेंट लगभग जो है वो है चाइना में, और उसके बाद जो नंबर आता है वो आता है इंडिया का और देन आता है यूएस का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is the largest delta? Largest delta ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये काफ़ी बार एग्जाम्स में और बहुत सारे एग्जाम्स में ही पूछा गया है। Which is the largest delta? तो लार्जेस्ट डेल्टा जो है दोस्तों वो है सुंदरबन डेल्टा, जिसे कि हम बोलते हैं गंगेज डेल्टा और बंगाल डेल्टा भी, यानी कि इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अब ये जो हम बात कर रहे हैं दोस्तों किसकी, सुंदरबन डेल्टा की, जिसे कि हम जो है गंगेज डेल्टा भी बोलते हैं, सुंदरबन डेल्टा भी बोलते हैं और बंगाल डेल्टा भी बोलते हैं। ये जो है ये एक तरह से बोला जाए तो ये जो गंगा रिवर है, ब्रह्मपुत्र रिवर है और मेघना है जो रिवर, उनसे फॉर्म होती है ये बड़ा सा जो डेल्टा है वो, और ये एक मैंग्रोव एरिया भी फॉर्म करता है। और ये जो है इसका जो स्पैन है एरिया वो हुगली रिवर जो कि वेस्ट बंगाल में है वहाँ से चालू होता है और बलेश्वर रिवर जो बांग्लादेश है वहाँ तक का है।
ठीक है दोस्तों, तो इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुंदरबन नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पे स्थित है और वो किसके लिए फेमस है? तो सबसे पहले तो जो क्वेश्चन है वो है Sundarban national park is famous for. Sundarban national park जो है वो किसके लिए फेमस है? तो ये जो है दोस्तों टाइगर रिजर्व, बायोस्फीयर रिजर्व और national park, all of the above, ये इन तीनों के लिए ही फेमस है। अब क्योंकि हम बात कर रहे हैं सुंदरबन नेशनल पार्क की, तो ये जो है दोस्तों ये है वेस्ट बंगाल में। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था, जैसे कि ये जो सुंदरबन डेल्टा है जो कि उधर ही साइड एरिया में पड़ता है, वैसे ही सुंदरबन नेशनल पार्क जो है वो भी वेस्ट बंगाल में है। और ये जो है ये सुंदरबन जो थोड़ा सा पार्ट है सुंदरबन का, गंगेज डेल्टा का, उसका जो है ये एक तरह से पार्ट है। और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज जो है साइट उसमें भी जो है ये आता है। तो इसी के साथ दोस्तों जो geography के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो यहीं पर हम कंप्लीट करते हैं। आने वाली सीरीज़ में हम और आपके साथ।